हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 से भी ज़्यादा antibiotic इंजेक्शंस के बारे में, जिनका इस्तेमाल आरएमपी डॉक्टर हो, चाहे बीएमएस डॉक्टर हो, एमबीबीएस डॉक्टर हो, सबके द्वारा किया जाता है। और दोस्तों, जितने भी ये antibiotic इंजेक्शंस होते हैं, सभी का काम बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों, होता क्या है कि ये जो इंजेक्शंस होते हैं, कोई किसी इंडिकेशन में बहुत अच्छा काम करता है, कोई किसी अदर इंडिकेशन में बहुत अच्छा काम करता है, तो उसके अकॉर्डिंग ये सारे antibiotic इंजेक्शंस होते हैं वो डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए जानते हैं कि कौन सा antibiotic injection किस इंडिकेशन में अच्छा काम करता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप पूरा हमारे लास्ट तक देखें, जिससे आपको इन सभी antibiotic इंजेक्शंस के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस इंजेक्शंस के बारे में। तो आप देख सकते हैं ये amikacin injection है और ये मीकासिन के नाम से आपको मार्केट में मिल जाता है, जिसके अंदर अमीकासिन होता है। ये हंड्रेड एम जी और two fifty M G and five hundred M G की स्ट्रेंथ में आता है। और दोस्तों, इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन या इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शन तथा यूटीआई इन्फेक्शन, पेशाब के रास्ते में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया है उसमें आपका इस्तेमाल किया जाता है। देन इसका इस्तेमाल निमोनिया, जो लंग्स का इन्फेक्शन हो जाता है, फेफड़ों में संक्रमण हो जाता है, सर्दी वगैरह हो जाती है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। देन इसके अलावा मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस दोस्तों माइंड का एक इन्फेक्शन होता है, उसमें इस मेडिसिन का, इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट जो injection है वो है दोस्तों मोनोसेफ एसबी injection. ये आप देख सकते हैं, ये मोनोसेफ एसबी, ये भी अरिस्टो फार्मा कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। और दोस्तों इसके अंदर जो ड्रग होता है वो होता है सेफ्ट्रियाक्सोन एंड सल्बैक्टम injection. इसका इस्तेमाल पीआईडी इन्फेक्शन, जो महिलाओं में पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ हो जाती है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। देन इसके अलावा UTI infection, bronchitis, bacteria infection, blood infection, typhoid fever की अगर समस्या है। देन उसके अलावा दोस्तों जो गोनोरिया होता है, जो जननांग में होने वाला इन्फेक्शन हो जाता है, वो महिला तथा पुरुष किसी के भी हो सकता है, जिसको हम सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ के नाम से भी जानते हैं या सिफिलिस होती है उसके नाम से जानते हैं। तो ये समस्या हो जाती है, तब इस मोनोसेफ एसबी injection का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करते हैं सेफ्टोजाइम इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी पॉपुलर injection है जो कि आपको टैक्सिम के नाम से उपलब्ध हो जाएगा। ये एल्केम कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। और दोस्तों इसका इस्तेमाल मेनिनजाइटिस, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि वही मूत्र मार्ग में अगर कोई इन्फेक्शन हो गया है, स्किन इन्फेक्शन है, देन ब्लड इन्फेक्शन है और गोनोरिया, इसका इस्तेमाल भी इन इंडिकेशन में किया जाता है। नेक्स्ट injection है दोस्तों antibiotic जो है एम्पीसिलिन एंड क्लॉक्सासिलिन injection. इसकी अगर हम ब्रांड नेम की बात करें तो आपको मेगापेन के नाम से ये मिल जाएगा। और इसका इस्तेमाल जो किया जाता है दोस्तों वर्न में cellulitis, UTI, bronchitis, bacteria infection, skin infection, meningitis, then ENT infection यानी नाक कान गले में अगर कोई इन्फेक्शन है वहाँ भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं पिप्रासिलिन एंड टेजोबैक्टम इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों पिप्रासिलिन टेजोबैक्टम injection आपको टजार 4.5 के नाम से मिल जाएगा और इसको लुपिन कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है, जिसका इस्तेमाल निमोनिया यानी कि लंग्स इन्फेक्शन की समस्या हो गई उसमें किया जाता है। किडनी में अगर कोई इन्फेक्शन है वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन में किया जाता है, स्किन इन्फेक्शन है, ब्लड इन्फेक्शन है एंड पेरियोडोंटाइटिस यानी कि कोई दांतों में जो इन्फेक्शन हो जाते हैं, मसूड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं मोन्टाज इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों ये आप देख सकते हैं ये भी काफ़ी पॉपुलर injection है और इसके अंदर सेफ्ट्रोजन प्लस टेजोबैक्टम होता है। और दोस्तों ये भी पीआईडी इन्फेक्शन है, यूटीआई इन्फेक्शन है, bronchitis, bacteria infection, bone infection, typhoid, gonorrhoea, ये भी बिल्कुल सेम काम करता है जो आपको पिप्रासिलिन टेजोबैक्टम में इंडिकेशन थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों amoxicillin with potassium clavulanic acid injections. ये 1.2 ग्राम में होता है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं इसका ब्रांड नेम है क्लेमेम 1.2 ग्राम। इसको भी एल्केम कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल ईयर इन्फेक्शन, अगर कोई भी कान में इन्फेक्शन हो गया है, निमोनिया की समस्या है, टॉन्सिलाइटिस, टॉन्सिल की समस्या हो गई है, देन किसी भी तरह का स्किन इन्फेक्शन हो गया है, यूटीआई इन्फेक्शन हो गया है, गले में कोई इन्फेक्शन है, ब्लड में कोई इन्फेक्शन है तथा नाक में या गले में कोई इन्फेक्शन हो गया है, सेलुलाइटिस, सेलुलाइटिस मतलब स्किन पे जो पस सेल्स पड़ जाते हैं, फोड़े से हो जाते हैं, उसका कोई इन्फेक्शन हो गया है, डेंटल इन्फेक्शन की अगर समस्या है, दांतों में कोई संक्रमण है, देन उसके अलावा फीमेल जेनाइटल यानी कि जो जननांगों वाली प्रॉब्लम्स होती हैं, अगर वो इन्फेक्शन हो गया है तब भी आप इस क्लेबेम 1.2 ग्राम का इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों मेरोपेनम 1 ग्राम इंजेक्शंस के बारे में, जो कि आपको मेरो 1 ग्राम के नाम से मिल जाएगा और इसको भी अरिस्टो कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल स्किन तथा एब्डोमिनल संक्रमण अगर कोई हो गया तो उसमें इस्तेमाल किया जाता है। देन इसके अलावा मेनिंजाइटिस यानी कि किसी भी तरह का अगर दिमाग में कोई इन्फेक्शन हो गया वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं। देन इसके अलावा यूटीआई इन्फेक्शन है, निमोनिया है एंड पेरियोडोंटाइटिस, तो इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं हम एर्टापेनम सोडियम इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों एर्टापेनम सोडियम injection ये आप देख सकते हैं, ये आपको मिल जाएगा एमएसडी कंपनी का और इसका भी इस्तेमाल skin infection, abdominal infection, UTI infection, pneumonia, liver infection और पीआईडी इन्फेक्शन में किया जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट अगर हम बात करें तो Gentmycin injection, और ये काफ़ी पॉपुलर injection है, इसका इस्तेमाल आरएमपी डॉक्टर्स द्वारा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल ITI infection, blood infection, genital infection, heart infection, bone infection, skin infection, then दोस्तों निमोनिया, ये इन सभी इंडिकेशन में बहुत अच्छा काम करता है और ये आपको जेंटिसिन के नाम से मिल जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं लिंकोमाइसिन इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों ये भी एक antibiotic है जिसका इस्तेमाल dental infection, meningitis, gonorrhoea, bronchitis, bone infection, UTI infection and PID infection में किया जाता है और इसको फाइजर कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट हम बात करते हैं सेफ्रोक्साइम 1.5 ग्राम इंजेक्शंस के बारे में, जो कि आपको मार्केट में जोसेफ 1.5 के नाम से मिल जाता है। और दोस्तों ये ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया होते हैं उस पर ये बहुत अच्छा काम करता है। लंग्स इन्फेक्शन हो जाता है उसमें ये अच्छा काम करता है। उसके अलावा बोन एंड जॉइंट अगर इन्फेक्शन की कोई समस्या है तब इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन है, टाइफाइड फीवर है, निमोनिया है और सर्जिकल कोई इन्फेक्शन हो गया है वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं नेक्स्ट injection की, जो कि है दोस्तों सेफिपाइम एंड टेजोबैक्टम इंजेक्शंस। दोस्तों ये आपको मैग्नोवा के नाम से मिल जाएगा और इसको लुपिन कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल निमोनिया यानी कि जो लंग्स इन्फेक्शन हो जाता है उसमें किया जाता है। फीवर हो गया है, सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूटीआई इन्फेक्शन है, एक्ने है, पिंपल वगैरह, मुहासे वगैरह हो रहे हैं या कोई जख्म हो गया है उसको सुखाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ब्रोंकाइटिस की कोई समस्या हो गई है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। देन दोस्तों स्किन इन्फेक्शन अगर हो गया है तो उसमें भी इस सेफिपाइम देन टेजोबैक्टम injection का इस्तेमाल किया जाता है। और फ्रेंड्स इसके आगे हम बात करते हैं पेनिसिलिन इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों जो पेनिसिलिन injection है ये काफ़ी पुराना antibiotic है और इसका इस्तेमाल काफ़ी इंडिकेशंस में किया जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। इसका इस्तेमाल एसटीडी यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम यौन संचरण रोग भी कहते हैं। देन इसके अलावा दोस्तों इसका एचआईवी एड्स में किया जाता है। क्लैमेडिया, गोनोरिया, सिफिलिस, सीवियर लंग्स इन्फेक्शन हो गया है, देन ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी की अगर कोई समस्या है वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है। देन लंग्स इन्फेक्शन है, स्किन इन्फेक्शन है, या रोमेटिक फीवर है, कॉलेरा है जिसको हम हैज़ा भी कहते हैं, इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इस injection का इस्तेमाल वीकली आप अप टू थ्री वीक यानी कि तीन हफ्ते तक कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों एक antibiotic injection आता है ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन injection, जो कि आप देख सकते हैं इसको एबॉट कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। और ये भी दोस्तों gram positive gram negative bacteria infection पर काम करता है, एसटीडी में भी ये काम करता है, निमोनिया में काम करता है, एक्ने, पिंपल और बाउंड हीलिंग यानी कोई जख्म हो गया तो उसको भी हील करने में, सुखाने में ये बहुत अच्छा काम करता है। उसके अलावा दोस्तों सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन है या स्किन इन्फेक्शन की समस्या हो गई उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल आपने देखा होगा ये मुंह के छालों को ख़त्म करने के लिए भी किया जाता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम बात करते हैं क्लिंडामाइसिन इंजेक्शंस के बारे में। दोस्तों ये आपको डालासिन सी के नाम से बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और इसको फाइजर कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किया जाता है। दोस्तों इसका इस्तेमाल जो किया जाता है वो निमोनिया में, यानी कि आपको लंग्स इन्फेक्शन हो गया है वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है। स्टमक इन्फेक्शन है, यूटीआई इन्फेक्शन है, ईयर यानी कि कान में कोई अगर इन्फेक्शन हो गया है, skin and soft tissue infection हो गया उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन यानी कि हड्डियों में किसी भी प्रकार का संक्रमण हो गया है तब आप ऐसी कंडीशन में इस क्लिंडामाइसिन injection का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये सभी सोलह injection जो कि हमने आपको इस वीडियो में बताए हैं, इनका इस्तेमाल इन सभी इंडिकेशंस में डॉक्टरों द्वारा किया जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।